स्वागती दोस्तों आप सभी को टेकराच यूटूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने किसी भी वावे ओनर मुबाइल पर नेट्वर्क प्राब्लिम को आप कैसे सॉल्फ कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर देखिए हमें जो ही कभी कभी अपने वावे ओनर मुबाइल पर नेट्वर्क शो नहीं होता है और कभी कभी जो है हमें यहां पर हमारा जो नेट्वर्क होता है बहुत ही कम हमें शो करता है ठीक है और network होने के बावजूद भी हमें यहाप ए data connection, internet connection का problem सुवगेरा face करने के लिए मिलता है तो दोस्तों यहाँ पे आपका mobile में network से related जितना भी आपका problem है उसे आप कैसे fix कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा step by step वीडियो के साथ बने रही है साथ ही साथ चैनल को भी subscribe कर लिजेगा तो सबसे पहले आपको जाना है अपने mobile का settings पे settings पे जाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है सबसे पहले तो आप अपना mobile का flight mode को एक बार on कर दीजेगा उसके बाद में अपना mobile को एक बार restart करके इसे off कर दीजेगा और एक बार check कर लिजेगा आपका network काम करता है कि नहीं सहीशे ठीक है यदि आपको network फिर से problem होता है तब आप क्या कर सकते है एकदम नीचे चले आईए और यहाँ पे advanced settings पे चले जाईएगा और नीचे आपको network setting reset पे क्लिक करना है जैसे आप यहाँ पी क्लिक करेंगे क्या होगा कि यह आपने आपका network connection का जितना भी settings वगरा होगा है वह आपने छेरखा नहीं करके रखा है तब आपको क्या करना है system पे चले जाईए और sim को बंद कर दीजेगा sim को बंद करने के बाद में आपका sim जो है उसे आप निकाल लिजेए ठीक है eject कर लिजेगा निकालने के बाद में आप दुबारत से भर दिजे और अपना sim को own कर दीजेगा उसके बाद में एक बार network चेक करके देखेगा आपका network काम करता है कि नी ठीक है इतना करने के बाद में दोस्तों आपका definitely काम करना चाहिए by any chance ये फिर भी आपको problem हो रहा है तब अपना mobile में एक बार system update चेक कर लिजेगा ये दि system update आया है तो आप update कर लिजेगा ठीक है कभी कभी system update नहीं करने पर भी हमें network में problem होता है और दोस्तों यहाँ पर देखिए ऐसा भी हो सकता है कि आपका sim company के तरफ से ही server down है उन्हों का service थोरा down है इस वज़े से भी आपको problem हो सकता है तो make sure कि आपका service down ना रहे वो रहेने से भी आपको problem हो सकता है तो उमीद करतों आपको वीडियो पसंद आओगा thanks for watching